नमस्कार, आप देखना स्टार्ट कर चुके हैं ayurvedic upchar. दोस्तों, आज के इस वीडियो में जानेंगे हम सभी अदरक औषधि के माध्यम से पाचन के जितने भी विकार हैं उनको दूर करने के लिए कैसे इस्तेमाल करके राहत पाएंगे, यानी कि डाइजेस्टिव सिस्टम को स्ट्रॉन्ग कैसे करेंगे, इसके विकार को कैसे दूर करेंगे। सांस का कोई भी रोग है यानी कि श्वसन संबंधी रोग है उसको कैसे दूर करेंगे। अभी दुनिया में जो कोरोना महामारी चल रही है इसमें भी कफ भर जाता है और सांस लेने में ही तकलीफ होती है, तो ये कोरोना से भी आपको बचाने में मदद करेगा। इसके साथ साथ स्त्री रोगों के लिए यानी कि माताओं बहनों के जो रोग होते हैं उनके लिए, और वेदना शामक यानी कि किसी भी प्रकार का पेन हो शरीर में, दर्द हो शरीर में, तो उसको जड़ से समाप्त करने के लिए कैसे इस्तेमाल करना है अदरक को, ये पूर्णतः सीखेंगे। तो वीडियो को बिना स्किप किए हुए अंत तक जरूर देखिएगा क्योंकि आपके लिए बेस्ट जानकारी है ये। और प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए व्हाट्सएप पे, फेसबुक पे, फैमिली मेम्बर और दोस्तों के साथ, ताकि उनको भी ये बेस्ट जानकारी मिल सके और वो भी इसका लाभ ले सकें। आइए सबसे पहले जानते हैं अगर पाचन संबंधी कोई समस्या है तो कैसे इस्तेमाल किया जाना चाहिए अदरक का। अपच, खाने की अनिच्छा, पेट में गैस होना, उल्टी होना, कब्ज होना, इन सभी के लिए अदरक का इस्तेमाल कर सकते हैं। एसिडिटी के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। जी मिचलाता हो, छाती में जलन हो, खट्टी डकार आ रही हो, खाना खाने के पहले अदरक का टुकड़ा नमक के साथ चबा करके खाइए, ये सारी प्रॉब्लम आपकी जड़ से सोल्व हो जानी है, यानी कि समाप्त हो जानी है। आधा चम्मच अदरक का रस, बराबर मात्रा में शहद और नींबू का रस मिला करके दिन में तीन बार ले सकते हैं, तब भी ये समस्या खत्म हो जाएगी। अदरक, सेंधा नमक, काली मिर्च और पुदीने की चटनी भोजन के साथ लेने से भी आपकी ये सभी समस्याएं खत्म हो जाएंगी। या फिर सुबह शाम खाली पेट अदरक का छोटा सा टुकड़ा और उतना ही नमक चबा चबा करके उसे निगलते जाइए। आधे घंटे तक कुछ ना ही आपको खाना है और ना ही पीना है। रात को सोने से पहले ठंडा दूध शक्कर मिला करके पीना है। यह उपाय 21 दिनों तक करना है आपको। पुरानी पित्त की तकलीफ भी दूर हो जाती है। तो आपको कोई भी अगर पित्त से रिलेटेड प्रॉब्लम है, यानी कि अपच है, अनिच्छा है, पेट में गैस होती है, उल्टी बनती है, कब्ज की शिकायत है, एसिडिटी की शिकायत है, जी मिचलाता हो, छाती में जलन हो, खट्टी डकार आती हो, खाना खाने को आपको दिल न करता हो, तो इन सभी समस्याओं के लिए बेस्ट उपाय है ये। अब बात करते हैं श्वसन के विकार यानी कि सांस के रोग के बारे में। सर्दी हो, जुकाम हो, पुरानी काली खांसी हो, क्षय रोग हो, कफ हो, दमा हो, अदरक का रस शहद के साथ दिन में तीन बार लीजिए, इससे लाभ मिलेगा। अदरक के टुकड़े पानी में उबाल करके ज़रूरत के अनुसार इसमें शक्कर मिला करके पानी गर्म करके पीजिए, इससे अदरक की चाय भी ले सकते हैं, लाभ होगा। लाभ क्या होगा? आपकी इम्यूनिटी स्ट्रांग होगी, तो सर्दी जुकाम और बुखार से तो राहत मिलेगा ही, आप कोरोना जैसी बीमारी से भी सुरक्षित रहेंगे क्योंकि आपका इम्यून सिस्टम इससे स्ट्रांग होगा। कोरोना का इलाज तो नहीं है पर आपको बचाएगा जरूर बीमार होने से। ये अदरक का रस दुगने अनुपात में अगर इसमें मिश्री मिला करके गुड़ के साथ आप चाटते हैं तो भी लाभ मिलता है। सौंठ और उससे चार गुना मिश्री का काढ़ा बना करके सेवन करने से आपको लाभ मिल जाता है। अब बात करते हैं स्त्री रोगों के संबंध में। जी हाँ, महिलाओं के जो रोग होते हैं, अगर किसी को माता बहन को अनियमित मासिक स्राव होता है, पेट में दर्द की समस्या होती है, तो आपको क्या करना चाहिए, अदरक को पानी में उबाल दीजिए और दिन में इसका सेवन कीजिए तीन बार, आपको समस्या से राहत मिल जाएगी। प्रसव के बाद होने वाली इंद्रिय शिथिलता के लिए सौंठ पाक लेना अच्छा रहता है। सौंठ आप सभी जानते हैं, अदरक को सुखा करके बनाया जाता है। अदरक को अगर आपको ज़्यादा दिन तक सुरक्षित रखना है तो मिट्टी में भी दबा करके रख सकते हैं, ख़राब नहीं होता है, ये मिट्टी से ही निकलता भी है, ये भी बात है। बहुत अच्छी औषधि है, इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। अब बात करते हैं दर्द को दूर करने के लिए, यानी कि वेदना शामक के रूप में कैसे कार्य करेगा। अदरक को पानी के साथ पीस करके आप लेप लगाइए माथे पर या जहाँ पर भी दर्द हो रहा हो वहाँ पर। ध्यान रखिएगा, ताज़ा जख्म हो तो वहाँ पर मत लगाइएगा, नहीं तो जलने लगेगा। हाँ, जख्म नहीं है, दर्द है तो आप लगाइए, आपको राहत मिलेगी। दांत के दर्द में अदरक का टुकड़ा दांत में पकड़ करके रखिए, दर्द दूर होगा। कान के दर्द में दो बूंद अदरक के रस का डाल दीजिए, कान का दर्द ठीक होगा। गठिया में कद्दूकस कर लीजिए अदरक को और गर्म करके वहाँ पर लगाइए, आपको राहत मिलेगी। अदरक बहुत अच्छी औषधि है, बस इसके इस्तेमाल को समझना बहुत ज़रूरी है। वैसे तो इसके और भी बहुत सारे प्रयोग हैं और लाभ हैं, लेकिन हमने बेसिकली आपको इस वीडियो में जो कवर करके बताया वो बताया पाचन संबंधी विकार हो, कोई भी पेट की समस्या हो या फिर माताओं बहनों की समस्या हो मासिक धर्म संबंधी, उनको इसकी चाय पीनी चाहिए, या फिर आपको समस्या हो शरीर में दर्द की, तो उसको दूर करने के लिए बहुत अच्छी औषधि है, इसका इस्तेमाल कीजिए, लाभ प्राप्त कीजिए। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो बेहद पसंद आई होगी। ऐसी ही नई वीडियोज के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लीजिए, ताकि नई वीडियो जब भी हम लाएँ नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। लाइक कीजिए, शेयर कीजिए व्हाट्सएप पे वीडियो को, ताकि अन्य लोगों तक वीडियो पहुँच सके। फिलहाल विदा लेते हैं आज की इस वीडियो से, जुड़ेंगे नई वीडियो में नई जानकारी के साथ। तब तक आप सभी खुश रहें, स्वस्थ रहें। धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।